स्टूरिंट्स इस सवाल में इसे इसे चाहँ कर ना है इसे हम लिख सकते हैं x स्क्वार प्लस बन बाई 2 x का होल स्क्वार प्लस 2 इन टू x इन टू 1 बाई 2 x यहां पर 2 x और 2 x कैंसल होगे वापस हमें 1 ही मिलेगा और यहां से अगर हम minus 7 common लें तो बचेगा x plus 1 by 2x अब आप देख रहे हों कि ये तीनों जो term है ये x plus 1 by 2x के whole square के form में है इसे हम देख सकते हैं x plus 1 by 2x का whole square minus 7 into x plus 1 by 2x अब हम x plus 1 by 2x को common ले सकते हैं तो अगर हम x plus 1 by 2x को common ले तो यहां पे बचेगा x plus 1 by 2x और यहां पे बच रहा है minus 7 यही answer होगा है थैंक यू